Hello friends friends welcome to your channel Tamal I T tips and topic. आज का जो वीडियो है वो है SAP implementation एक्टिविटीज का ऊपर। SAP implementation एक्टिविटीज का ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया था और वो वीडियो बहुत सक्सेसफुली आज भी यूट्यूब में दिखा जाता है। बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स आता है जी इम्प्लीमेंटेशन का ऊपर और वीडियो बनाइए और डेप्थ में जाके वीडियो बनाइए। तो आज का जो वीडियो है SAP implementation एक्टिविटीज का ऊपर वो है इन डेप्थ वीडियो। आपको मैंने एकदम प्री सेल, जहां से SAP वाले आके कंपनी में पिच करता है जी आप SAP लीजिए, SAP का बेनिफिट यही है, SAP लेने पे आपको ये सब सुविधा मिलेगा, उस लेवल से लेके अप टू SAP का कंपनी ने डिसीजन लिया, SAP साइन ऑफ किया, वहां से लेके पूरा इंप्लीमेंटेशन होगा, उसके बाद इंप्लीमेंटेशन कंप्लीट होगा, गो लाइव होगा, गो लाइव का बाद आपका आ, फिर एएमएस तक मैं आज का ये वीडियो लेके जाऊंगा। तो अगर आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो आपका SAP का जो एंड टू एंड जो स्टेप्स है, जो माइलस्टोन है, वो आपको पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड अगर आप मेरा चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैंने देखा बहुत सारे लोगों ने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करता है, वीडियो देख के चला जाता है। Request all of you, it's a free subscription, आप वीडियो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए सो that मेरा जब नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको आपका पास इंटीमेशन आएगा और मेरे को भी अच्छा लगेगा, मैं भी मोटिवेटेड हूँगा आपका सब्सक्रिप्शन से, आपका लाइक कमेंट से, क्योंकि ये ये एक काइंड ऑफ इंटरैक्टिव चीज है। अगर आप थोड़ा इंटरेस्ट दिखाओगे तो मेरे को भी इंटरेस्ट आएगा जी चलो मैं भी कुछ अच्छा अच्छा वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम लोग चलते हैं फास्ट स्टेप्स में। फास्ट स्टेप्स क्या है उसमें चलते हैं। फास्ट स्टेप्स जो है वो है pre sale demo. Pre sale demo का मतलब क्या है? जैसे कोई कंपनी ने डिसाइड किया कि चलो मेरे को एक ईआरपी सिस्टम इंप्लीमेंट करना है मेरा day and day in day out business के लिए, मेरा बिजनेस प्रोसेस के लिए मैं एक ईआरपी सिस्टम लेके आऊंगा। फिर ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करते हैं चलो हम लोग sap में चलते हैं क्योंकि sap आज का डेट पे बहुत सक्सेसफुल है, बहुत अच्छा काम होता है। sap में जिस लेवल तक हम लोग आ, मतलब हम लोग का प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग और एफ एम सी जी जो भी ऑर्गेनाइजेशन ले लो, उसका इन डेप्थ का अगर आपको रिपोर्ट चाहिए, इन डेप्थ में अगर आपको कंट्रोल चाहिए, इन डेप्थ में अगर क्रॉस फंक्शनल डिपार्टमेंट का कंट्रोल चाहिए, रिपोर्ट चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए, डेटा चाहिए, तो आज का डेट पे बहुत सारे ईआरपी सिस्टम मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन SAP is the best. मैं sap का ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, उसीलिए ऐसा नहीं है कि मैं बोलूँगा sap बेस्ट है। आप मार्केट में रिसर्च करो, आप बात करो, देखो जितना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बिजनेस पैटर्न थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत सारे चीज में वर्सलिटी वर्सलिटी है, वो सब जगह पे आप देखो sap चलता है। तो पहले कंपनी डिसाइड किया चलो भाई मेरे को sap करना है, तो sap के लिए sap वालों को बुलाता है। तो SAP कंसल्टेंट, फंक्शनल कंसल्टेंट आता है जो सीनियर पोजीशन में है, जिसके पास प्रोजेक्ट मैनेजर टाइप का ओवरव्यू है, तो आके पूरा डेमो देता है, कन्विंस कराता है ऑर्गेनाइजेशन को जो sap लेने में आपका क्या बेनिफिट है, कौन सा कौन सा मॉड्यूल आपको लेना चाहिए, आपका जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसी हिसाब से आपको कौन सा वाला वर्जन लेना चाहिए। ये सब चीज सेल्स में होता है, प्री सेल्स में होता है। उसमें फंक्शनल कंसल्टेंट का भी बहुत सारे जगह पे मैंने देखा रोल है, वो लोग भी आता है, एस डी वाले आता है, फिर फाइनेंस से फीको वाले आता है, वो लोग समझता है, डेमो देता है, समझाता है जो आपको ऐसा ऐसा रिपोर्ट मिलेगा, पूरा प्रोसेस ऐसा ऐसा करके करने पे आपको जो बेस्ट आउटपुट है, जो ईआरपी आप इंप्लीमेंट कर रहे हो, इतना पैसा खर्चा कर रहे हो, उसमें से आपको इस लेवल का क्लैरिटी, ट्रांसपेरेंसी एंड आउटपुट मिलेगा। तो प्रीसेल का फाइनल हो गया, प्रीसेल फाइनल हो गया, कंपनी डिसाइड कर लिया चलो हमको sap में जाना है। नेक्स्ट क्या होता है? नेक्स्ट होता है प्रोजेक्ट साइन ऑफ होता है। जैसे ही आपने डिसाइड कर लिया जी आपको sap में जाना है, अभी sap वालों का साथ आपको प्रोजेक्ट साइन अप करना है। आप प्रोजेक्ट साइन अप कर रहे हो, कौन सा वर्जन sap का ले रहे हो, कौन सा कौन सा मॉड्यूल आप इंप्लीमेंट करने जा रहे हो, ये सब चीज लेके आप प्रोजेक्ट को साइन अप कर दे रहे हो जी चलो मैं राजी हूँ, I am agree to do the project, तो प्रोजेक्ट साइन अप हो गया।
नेक्स्ट क्या होता है? Project plan and kick off. एक प्रोजेक्ट कभी भी जब प्रोजेक्ट बनता है तो वो एक प्रोजेक्ट का किक ऑफ होता है एंड प्रोजेक्ट प्लान का साथ होता है। जो प्रोजेक्ट का ये प्रॉपर प्लान है, किक ऑफ मीटिंग होगा। किक ऑफ मीटिंग में एक कंसल्टेंट का टीम से जो जितना सारे जो इम्प्लीमेंटेशन जो इम्प्लीमेंट करता है SAP, उनका टीम से सभी लोग रहेगा, सब मॉड्यूल का आदमी रहेगा एंड ऑर्गेनाइजेशन से भी जितना सारे लाइक स्टेक होल्डर है, जितना सारे डिपार्टमेंट का एच ओ डी है, सब डिपार्टमेंट का एच ओ डी से लेके स्टेक होल्डर से लेके सब लोग रहेगा। एक मीटिंग होगा, किक ऑफ मतलब एक दूसरे का साथ इंटरेक्शन होगा, एक ओवरव्यू बताया जाएगा कि कैसे कैसे क्या करना है, हम लोगों का रोल कहाँ कहाँ आएगा, कौन सा कौन सा स्टेप्स में हम लोगों का रोल है, ये पूरा चीज बताया जाता है। This is called kick off and project plan meeting. इसमें एक प्रोजेक्ट का प्लान दिया जाता है एज वेल एज इसको बोलते हैं project kick off. Kick off मतलब प्रोजेक्ट आपका शुरुआत हो गया, आज आज से आपका प्रोजेक्ट स्टार्ट हो गया। नेक्स्ट क्या होता है? नेक्स्ट होता है requirement gathering, fit gap analysis. जैसे ही आपका प्रोजेक्ट प्लान का साथ आपका किक ऑफ मीटिंग हो गया, फाइनल हो गया, कंसल्टेंट ऑर्गेनाइजेशन का स्टेक होल्डर का साथ बैठ के बातचीत हो गया, सब कुछ हो गया, फॉर्मेलिटीज जितना सा सब हो गया। अभी रिक्वायरमेंट गैदरिंग, अभी कंसल्टेंट, फंक्शनल कंसल्टेंट वो रिक्वायरमेंट गैदरिंग करेगा। क्या रिक्वायरमेंट है, जो एग्जिस्टिंग जो सेटअप चल रहा है उसमें क्या क्या है क्या नहीं है, वो मेनली पहले रिक्वायरमेंट गैदरिंग करेगा। जहां जहां लगेगा आपका गैप है वो गैप को एनालिसिस करेगा। फिर आपका जो उस डिपार्टमेंट का, सपोज अभी एम एम का रिक्वायरमेंट गैदरिंग हो रहा है, तो जो परचेसिंग मैनेजर है, जो परचेसिंग हेड है, जितना जो सब लोग परचेस देखता है, उसमें से जो जिस जिस लोगों को कंपनी ने डिसाइड किया जैसे भी टीम में वो रहेगा ऑर्गेनाइजेशन से, तो उनका साथ बात करके रिक्वायरमेंट गैदरिंग करेगा। ठीक है। नेक्स्ट मॉड्यूल क्या है? Finalize scope. Requirement gathering हो गया, आपका जितना सारे गैप था फिट गैप एनालिसिस हो गया। अभी आ रहा है आपको स्कोप फाइनलाइजेशन हो रहा है। आपका स्कोप अभी फाइनलाइज हो गया, जो आपका एजिस का हिसाब से, एजिस का मतलब है आपका एग्जिस्टिंग में क्या प्रोसेस चल रहा है। आप SAP को भूल जाओ, अभी अभी आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस जो चल रहा है, आपका एग्जिस्टिंग जो day in day out business run कर रहा है, उसमें उसमें आपका क्या प्रोसेस आप फॉलो कर रहे हो।
वो सबसे इंपॉर्टेंट है, उसको प्रोसेस देखना, क्योंकि एग्जिस्टिंग प्रोसेस अगर आप प्रॉपरली फॉलो नहीं करोगे, प्रॉपरली देखोगे नहीं, अगर प्रॉपरली रिक्वायरमेंट गैदरिंग नहीं होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि उनका बिजनेस कैसा चल रहा है, बिजनेस का प्रोसेस कैसा है, बिजनेस का फ्लो कैसा है। आप जब SAP में कॉन्फ़िगर करने जाओगे, कॉन्फ़िगर कर दिया, उसके बाद देखोगे अरे भाई मैं तो मेरा तो एग्जिस्टिंग ऐसा प्रोसेस ही नहीं था, मेरा प्रोसेस तो पूरा चेंज हो गया, तब आपका SAP प्रोजेक्ट फेल कर जाएगा। तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, रिक्वायरमेंट गैदरिंग का साथ आपको स्कोप फाइनलाइज करना पड़ेगा जो मेरा स्कोप ए है, ऐसा ऐसे मैं आ, काम करूंगा, क्योंकि बिजनेस प्रोसेस ए है as per the business as is and as per the requirement जो आज का डेट पे चल रहा है। तो स्कोप फाइनलाइज होने का बाद हम लोग क्या करेंगे, स्कोप फाइनलाइज होने का बाद हम लोग बिजनेस ब्लूप्रिंट बनाएंगे, जिसको बोलता है बीबीपी। स्कोप फाइनलाइज हो गया, हम लोगों ने एज is देख लिया जो कैसा बिजनेस अभी रन होता है डे एंड आउट में। उसके बाद हम लोग बिजनेस ब्लूप्रिंट बनाएंगे, कैसा बिजनेस चल रहा है उसका ऊपर डिपेंड करके जो प्रोपोज्ड प्रपोजल जो है, जो प्रोपोज्ड वर्कफ्लो होगा, जो प्रोपोज्ड प्रोसेस होगा SAP का तरफ से, उसको बोलता है business blueprint. Business blueprint is as good as Bible. Bible जैसे होता है जिसमें सब चीज लिखा रहता है, ऐसे बाइबल बनेगा जिसमें पूरा चीज लिखा रहेगा, जो प्रोसेस कैसे होगा, क्या क्या अभी एग्जिस्टिंग है, क्या क्या उसमें चेंजेस आ रहा है, ये बिजनेस ब्लूप्रिंट में पूरा चीज लिखा रहेगा। बिजनेस ब्लूप्रिंट बनाता है कंसल्टेंट लोग, इंप्लीमेंटेशन पार्टनर, लेकिन बिजनेस ब्लूप्रिंट को अप्रूव करता है ऑर्गेनाइजेशन का जो स्टेक होल्डर है, जो SAP कमिटी टीम है, वो लोग ऑर्गेनाइजेशन साइड से बिजनेस ब्लूप्रिंट को प्रॉपर तरीका से रिव्यू करके then अगर उसमें कुछ चेंज करना है तो वो चेंज कराने का बाद बिजनेस ब्लूप्रिंट बनता है। क्योंकि बिजनेस ब्लूप्रिंट अगर गलत बन जाएगा तो आपका SAP कॉन्फ़िगरेशन पूरा गलत हो जाएगा। अगर बिजनेस ब्लूप्रिंट में आपने अच्छा तरह से देखा नहीं, अच्छा तरह से स्टडी नहीं किया, बिजनेस ब्लूप्रिंट गलत हो गया तो आपका पूरा इंप्लीमेंटेशन फेल हो जाएगा, क्योंकि जो कॉन्फ़िगरेशन बनेगा इसी का ऊपर बेस करके कॉन्फ़िगरेशन बनेगा, तो पूरा कॉन्फ़िगरेशन आपका गलत हो जाएगा। फिर आपको रिकॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, फिर आपको बिजनेस ब्लूप्रिंट में चेंज करना पड़ेगा, तो आपका बहुत सारे टाइम, एफर्ट, मनी सब चला जाएगा। तो बिजनेस ब्लूप्रिंट को आपको अच्छा तरह से समझ के बिजनेस ब्लूप्रिंट को आप दो चार दिन, एक हफ्ता ज़्यादा टाइम ले लीजिए। ये काम जो है बिजनेस ब्लूप्रिंट बनाने का काम है कंसल्टेंट का, लेकिन बिजनेस ब्लूप्रिंट को प्रॉपरली रिव्यू करना एग्जिस्टिंग प्रोसेस का साथ, एंड जो प्रोसेस आने वाला है SAP का थ्रू, वो पूरा चीज बिजनेस ब्लूप्रिंट में लिखा रहता है। पूरा बिजनेस ब्लूप्रिंट को अच्छा तरह से रिव्यू कीजिए, उसका बाद बीबीपी साइन ऑफ कीजिए। एक जो बीबीपी साइन ऑफ का काम है, ये बीबीपी साइन ऑफ का काम मेनली ऑर्गेनाइजेशन का साइड से होता है, जो क्लाइंट होता है क्लाइंट का साइड से होता है। SAP कंसल्टेंट बिजनेस ब्लूप्रिंट बना देता है, उसको प्रॉपरली रिव्यू करके अगर कुछ चेंजेस होगा, कुछ अल्टरेशन है, कुछ प्रोसेस गलत बताया है, हो सकता है जो at the time of discussion consultant गलत समझा, उसी हिसाब से बिजनेस ब्लूप्रिंट बनाया। बोला भाई मैंने तो ऐसा नहीं बोला था, मैंने तो ऐसा ऐसा बोला था, मेरा प्रोसेस तो ऐसा ऐसा है, हो सकता है। तो उसी टाइम पे कंसल्टेंट उसको चेंज करके जैसा जैसा जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुआ था सुनने में, जानने में, समझने में, उसको क्लियर करके फिर उसको रेक्टिफाई किया। तो ये ऑर्गेनाइजेशन क्लाइंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी है बिजनेस ब्लूप्रिंट को अच्छा तरह से पढ़ के समझ के उसको साइन ऑफ करना। मैं क्यों बार बार बोल रहा हूं, क्योंकि business blueprint is a very important portion of the S A P implementation. अगर आपका बिजनेस ब्लूप्रिंट गलत बन गया तो आपका इंप्लीमेंटेशन फेल कर जाएगा, फिर से उसको री इंप्लीमेंट कराना पड़ेगा, फिर से बहुत टाइम आगे जाने के बाद फिर आके पूरा कॉन्फ़िगरेशन चेंज करना पड़ेगा। It will take time, money and effort. तो बिजनेस ब्लूप्रिंट बन गया, बीबीपी साइन ऑफ हो गया, उसके बाद क्या करना पड़ता है? उसके बाद करना पड़ता है रियलाइजेशन फेज। वो बिजनेस ब्लूप्रिंट जो बना है, रियलाइजेशन फेज का मतलब है कॉन्फ़िगरेशन फेज। रियलाइजेशन फेज में टाइम लगता है। रियलाइजेशन फेज का जो काम है पूरा कंसल्टेंट का काम है। उस टाइम का बीबीपी के ऊपर बेस करके ऑर्गेनाइजेशन क्लाइंट का स्टेक होल्डर का साथ बात करके वो कॉन्फ़िगरेशन चालू कर देता है। जितना सारे फंक्शनल मॉड्यूल वाले हैं, फंक्शनल मॉड्यूल वाले उसमें कॉन्फ़िगरेशन चालू कर देता है। पहले क्या होता है, मेरा वीडियो है आप देखिए, पहले डेवलपमेंट सिस्टम बनता है, या टेक्निकल लोग क्या करता है, जो आ, जो आपका बेसिस का बंदा है वो आपके लिए सर्वर बना देता है, वो क्लाउड में हो सकता है, ऑन प्रेम हो सकता है, उसमें SAP इंस्टॉल करता है, SAP को कॉन्फ़िगरेशन करके फंक्शनल कंसल्टेंट को वो डेवलपमेंट सिस्टम हैंडओवर कर देता है। डेवलपमेंट सिस्टम में पूरा configuration M M S D, FICO, P P, Q M जितना फंक्शनल कंसल्टेंट है सब उनका कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट कर देता है। तो रियलाइजेशन फेज मतलब आपका कॉन्फ़िगरेशन फेज है, इसमें कंसल्टेंट कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट कर देता है।
नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है unit testing and integration testing. अभी आपका डेवलपमेंट सिस्टम में पूरा कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट हो गया, सब फंक्शनल कंसल्टेंट लोग एकदम लग गया कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए, एंड टू एंड ब्लूप्रिंट देख के कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं। जहां लग रहा है थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, एक बार स्टेक होल्डर का साथ, क्लाइंट का साथ बात करके कॉन्फ़िगरेशन अभी ऑलमोस्ट कंप्लीट। अभी यूनिट टेस्टिंग करेगा जो प्रॉपरली सिस्टम रन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, प्रॉपरली सिस्टम रन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसका अभी काम चल रहा है यूनिट टेस्टिंग में। यूनिट टेस्टिंग, ये वाला unit testing, integration testing consultant कर रहा है। ये यूनिट टेस्टिंग आपका कंसल्टेंट करेगा। अगर किसी जगह पे क्लाइंट का हेल्प लगेगा तो क्लाइंट उसको हेल्प करेगा, क्लाइंट पीछे से देखेगा, क्लाइंट हेल्प करेगा, लेकिन mainly these unit testing has been done by consultant. तो कंसल्टेंट ये यूनिट टेस्टिंग कर दिया। कॉन्फ़िगरेशन का बाद क्या कॉन्फ़िगरेशन किया, कॉन्फ़िगरेशन प्रॉपरली चल रहा है कि नहीं चल रहा है, उसका प्रोसेस फ्लो ठीक तरह से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये यूनिट टेस्टिंग करेगा आपका कंसल्टेंट। क्योंकि आगे भी जाके यूनिट टेस्टिंग है, लेकिन ये यूनिट टेस्टिंग प्रॉपरली करना है बाय the consultant. Next आपका आता है डेटा अपलोड फॉर यूएटी। तो आपका यूनिट टेस्टिंग हो गया, अभी आपका जो बेसिस वाले हैं वो आपके लिए डेवलपमेंट सिस्टम बनाया था, जिसमें अभी पूरा आपने कॉन्फ़िगरेशन किया, टेस्टिंग किया, सब कुछ किया। अभी आपके लिए बेसिस आपको क्वालिटी सिस्टम बना के देगा। क्वालिटी सिस्टम में वो पूरा कॉन्फ़िगरेशन जो आपने किया आपका डेवलपमेंट सिस्टम में, वो कॉन्फ़िगरेशन को टी आर का थ्रू, ट्रांसपोर्ट रिक्वेस्ट का थ्रू वो कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम, वो कॉन्फ़िगरेशन शिफ्ट करेगा आपका यूएटी सिस्टम में, मतलब आपका क्वालिटी सिस्टम में, एज वेल एज आपका कुछ डमी डेटा आपको क्वालिटी सिस्टम में अपलोड करना है टेस्ट करने के लिए। तो जो डेटा अपलोड फॉर यूएटी, जो यूएटी टेस्टिंग होगा, वो टेस्टिंग के लिए आपको डेटा अपलोड करना पड़ेगा आपका क्वालिटी सिस्टम में। आप प्रोडक्शन का डेटा अपलोड कीजिए, आप प्रोडक्शन का मास्टर डेटा अपलोड कीजिए, आप आपका जो मटेरियल मैनेजमेंट का वेंडर, फिर वेंडर डिटेल्स, फिर आपका कुछ ओपन ट्रांजैक्शन है एस डी के लिए कस्टमर का, ये जितना सारे आपका मास्टर डेटा है ये आपको अपलोड करना है यूएटी के लिए, यूएटी टेस्टिंग के लिए। तो डेटा अपलोडेशन का एक प्रोसेस है। मैंने आपको मेरा वीडियो में है डेटा कैसे अपलोड किया जाता है, डेटा अपलोड का प्रोसेस क्या क्या है, किस किस प्रोसेस से आप डेटा अपलोड कर सकते हो, वो मेरा चैनल पे देखिए वीडियो है, उसमें से आप आप नॉलेज ले सकते हो। जे SAP में जब माइग्रेशन होता है, जब इम्प्लीमेंटेशन होता है, तो आप क्वालिटी सर्वर में, प्रोडक्शन सर्वर में आप आपका एग्जिस्टिंग पुराना डेटा को कैसे अपलोड कर पाओगे। तो अभी डेटा अपलोड हो गया है यूएटी के लिए। डेटा अपलोड होने पर यूजर एक्सेप्टेंस टेस्ट, इसमें आपका यूजर टेस्ट करेगा। आपने जो कॉन्फ़िगरेशन किया, जो प्रोसेस किया, आपने एक बार टेस्टिंग किया, अभी यूजर ने डेटा अपलोड करके क्वालिटी सिस्टम में एक बार टेस्ट करेगा यूजर ने जो प्रॉपरली काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जो हम लोगों ने प्रोसेस बताया था, जिसका बेसिस पे आपने ब्लूप्रिंट बताया बनाया, उस हिसाब से आपका प्रॉपरली एंड टू एंड आपका प्रोसेस चल रहा है कि नहीं चल रहा है। सपोज मैंने एक एग्जांपल देता हूं, जैसे आप पकड़ लीजिए एम एम का, तो एम एम का पहले क्या है, कोई इंक्वायरी आया, फिर पी आर रिलीज हुआ, परचेज रिक्विजिशन हुआ, उसका बेसिस पे आपने पी ओ बनाया, पी ओ बनाने के बाद माल आया, फिर आपका जी आर एन हुआ है, आप माइगो करके स्टॉक में अपडेट किए हो, स्टॉक अपडेट करने का बाद वो मटेरियल का क्वालिटी में जाएगा, क्वालिटी अप्रूव होगा तो प्रोडक्शन फ्लोर में चला जाएगा, क्वालिटी अप्रूव नहीं होगा तो मटेरियल फिर से रिटर्न टू वेंडर चला जाएगा। अगर क्वालिटी अप्रूव हो गया तो प्रोडक्शन में गया, फिर उसमें प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्शन होने का बाद फिनिश गुड्स बनेगा, फिनिश गुड्स बनने के बाद वो डिस्पैच में जाएगा, डिस्पैच में जाने का बाद वो चला जाएगा, आपका सेल होगा, उसमें से आपका जो भी है उसमें से आपका सेल होने के बाद आपका इनवॉइस जनरेट होगा, उसका थ्रू आपका सेल्स ऑर्डर बनेगा, इनवॉइस बनेगा, पेमेंट आएगा। तो ये जो एंटायर प्रोसेस है, ये यूजर मतलब क्लाइंट टेस्ट करेगा, उसका जो डेटा है एग्जिस्टिंग वो डेटा अपलोड करके, मास्टर डेटा अपलोड करके एंड टू एंड टेस्ट करके देखेगा कि ठीक ठाक है क्या नहीं। उसके बाद इसी को बोलता है यूजर एक्सेप्टेंस टेस्ट। अगर ठीक है तो यूजर बोलेगा it's okay, अगर ठीक नहीं होगा तो यूजर बोलेगा नहीं, इसको इसमें चेंज करना है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, तब आपको चेंज करना पड़ेगा according to your requirement. Next क्या आता है, नेक्स्ट आता है U A T sign off. User ने टेस्ट कर लिया, यूजर ने बोल दिया जी एकदम ठीक है, फर्स्ट क्लास है, जैसे मैंने बताया था ऐसे ही बना है, तो यूजर ने साइन ऑफ कर दिया, ये I am okay and I go in it, और you can like move it to the production system. तो यूजर साइन ऑफ कर दिया, मतलब यूजर ने, user has given the approval, approval user ने दे दिया, ठीक है। तो यूएटी साइन ऑफ हो गया। यूएटी मैंने आपने डाटा अपलोड किया था, यूएटी का टेस्टिंग हुआ on the basis of data, and उसके बाद यूजर ने बोला जी हाँ it is okay, user ने साइन ऑफ कर दिया।
तो यूएटी पार्ट आपका खत्म हो गया। तो जितना सारे ब्लू वाला है वो आपका डेवलपमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज डेवलपमेंट हो गया। अभी यूएटी का जो काम था टेस्टिंग करना, वो मैंने ऑरेंज कर दिया आपका बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। अभी we are coming to the production. Production मैंने ग्रीन करके दिया। अभी प्रोडक्शन में आपको कटओवर एक्टिविटीज करना पड़ेगा, प्लानिंग करना पड़ेगा। अभी प्रोडक्शन में आपको ले जाना है, आप कैसे ले जाओगे प्रोडक्शन में, कब जाके आप डाउन दोगे, क्योंकि कटओवर एक्टिविटी में आपको पूरा बिजनेस एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन के लिए आपको डाउन देना पड़ेगा। उस टाइम के आपका डेटा पुराना अगर कुछ एग्जिस्टिंग सिस्टम है वहां से माइग्रेट करके नया सिस्टम में जाएगा। अगर आपका ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है उसका भी वीडियो मेरा पास है, ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या है, ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट क्या है, तो वो भी आप देख सकते हो। अगर ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है मतलब एकदम स्क्रैच से चालू कर रहे हो और आपका पास कोई ई आर पी सिस्टम नहीं है, कोई एस ए पी सिस्टम नहीं है, आप फर्स्ट टाइम S A P system कर रहे हो, that is called green field. तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट में भी आप कैसे आपका डेटा अपलोड करोगे उसका प्लान करना पड़ेगा। कटओवर कब लोगे, क्योंकि आपका बिजनेस का साथ बात करना पड़ेगा, मंथ एंड में करना है जो कब जाके आप, अगर आपको ईयर एंड का सामने अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो उसको आप यूज कर सकते हो, आप क्वार्टरली एंड में कर सकते हो, हाफ ईयरली एंड में कर सकते हो। आप आपका फाइनेंस से बात करके आपको कटओवर लेके आपका प्रोडक्शन का साथ बात करना है, डिस्पैच का साथ बात करना है, क्योंकि आगे अगर कोई पार्टी को हमने कमिटमेंट किया जो इतना तारीख में मैं आपको इतना माल डिलीवरी दूंगा तो आपका कटओवर होगा, मतलब आपका पूरा बंद रहेगा, बिलिंग नहीं कर पाओगे। तो वो सब चीज को आपको कॉन्फिडेंस में लेके बात करके आपका उसका प्लानिंग करना पड़ेगा। This is the very very important thing. आपका इतना बड़ा बिजनेस चलता है, करोड़ों करोड़ों हजारों लाखों करोड़ों रुपया का बिजनेस, अगर आप पांच दिन बंद रखोगे, अगर चार दिन बंद रखोगे, तीन दिन बंद रखोगे, कितना चीज आप डिस्पैच नहीं कर पाओगे, पूरा बिजनेस आपका बंद रहेगा। कस्टमर का कमिटमेंट होगा, रिक्वायरमेंट होगा, सप्लायर का कमिटमेंट होगा। तो लेकिन आपको ये स्टेप्स लेना पड़ेगा, नहीं तो आप मूव नहीं कर पाओगे। आपको कटओवर प्लानिंग करना पड़ेगा। तो आप कटओवर प्लानिंग कर लिया। कटओवर प्लानिंग का बाद क्या किया, आपका जितना ट्रांसपोर्ट रिक्वेस्ट मतलब टी आर, वो सब आपको प्रोडक्शन में लेके जाना है। टी आर बनता है पहले डेवलपमेंट सिस्टम में, डेवलपमेंट सिस्टम से आता है क्वालिटी सिस्टम में, वहां टी आर का थ्रू कॉन्फ़िगरेशन पूरा मूव हो जाता है। आप डेवलपमेंट में जितना कॉन्फ़िगरेशन किया था, ये जो काम है ये बेसिस का काम है, टेक्निकल लोगों का काम है, जैसे भी बेसिस जी आर सी का लोग है इनका काम है।
तो ये जो आपने पूरा कॉन्फ़िगरेशन किया डेवलपमेंट में, वो चला आएगा आपका क्वालिटी में। टी आर का थ्रू कॉन्फ़िगरेशन आ गया, आपने डेटा अपलोड कर दिया, आपका टेस्टिंग हो गया क्वालिटी में। अभी क्वालिटी से आएगा वो प्रोडक्शन में। तो आपने प्रोडक्शन में पूरा एंड टू एंड इसका जितना सारे आपका टी आर था सब लेके आ गया प्रोडक्शन में। That means आपका जो कॉन्फ़िगरेशन जो बनाया था डेवलपमेंट में, वो क्वालिटी का थ्रू आपका प्रोडक्शन में आ गया। मैं एक चीज बता देता हूँ, आइडियल सिनेरियो में कभी भी डेवलपमेंट से डायरेक्टली टी आर प्रोडक्शन में आता नहीं है। आपको प्रोडक्शन को आना, आपको अगर प्रोडक्शन में ले आना है तो आपको डेवलपमेंट से क्वालिटी में लेके आना है, वहां से आपको प्रोडक्शन में लेके आना है। तो आपका जितना ट्रांसपोर्ट है वो आपका प्रोडक्शन में आ गया, आपका कॉन्फ़िगरेशन सब अभी प्रोडक्शन में आ गया। अभी आपको क्या करना पड़ता है, डेटा अपलोड इन पीआरडी। आप जैसे डेटा अपलोड किया था क्वालिटी में, आपको पीआरडी में डेटा अपलोड करना पड़ेगा। क्या डेटा अपलोड करना पड़ेगा? आपका जो मास्टर डेटा है वो मास्टर डेटा आपको अपलोड करना, आपका वेंडर डिटेल, आपका कस्टमर डिटेल, आपका बैंक डिटेल, आपका जितना सारे ओपन वेंडर है, ओपन कस्टमर है, आपका जी एल, जितना सारे आपका मास्टर डेटा है। मास्टर डेटा का ऊपर भी मेरा वीडियो है, आप मेरा चैनल में जाके देखिए कैसे मास्टर डेटा होता है, कैसे अपलोड होता है। तो मास्टर डेटा अभी मेरे को प्रोडक्शन में अपलोड करना है। पहले जिसको मैंने क्वालिटी में अपलोड किया था, क्वालिटी में तो मैंने डेमो डेटा अपलोड किया था। एक चीज ध्यान में रखना, क्वालिटी में फॉर टेस्टिंग बेसिस मैं हो सकता हूँ एक्चुअल डेटा अपलोड करूँ क्या ना करूँ, लेकिन प्रोडक्शन में मेरे को एक्चुअल डेटा अपलोड करना पड़ता है, जो मेरा बिजनेस डेटा है, जो कोई डमी डेटा नहीं है। लेकिन प्रोडक्शन में मैं जब एक्चुअल डेटा अपलोड करूंगा, अपलोड करने का प्रोसेस है, हो सकता है मेरा पुराना एग्जिस्टिंग ई आर पी जो है उससे डाउनलोड करके अपलोड करे। अगर ई आर पी नहीं है तो हमको फ्रेश अपलोड करना पड़ेगा, उसका प्रोसेस रहता है। तो अभी मेरा प्रोडक्शन में डेटा अपलोड हो गया। डेटा अपलोड करने के बाद हमको डेटा वैलिडेट करना पड़ेगा, वैलिडेशन करना पड़ेगा। ये काम बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे जब हम लोग S A P और यूज करते हैं, नहीं करते हैं, कोई भी ई आर पी सिस्टम यूज करे, एक टाइम का बाद दो साल, चार साल, पांच साल अगर कोई भी ई आर पी यूज करे ना करे, मैनुअल भी करे, तो बहुत सारे डेटा में जार्गन्स हो जाता है। जार्गन्स मतलब बहुत डेटा डुप्लीकेट हो जाता है, बहुत डेटा मतलब जो अनवांटेड डेटा हो जाता है, वो सब डेटा को यही आपका पास अपॉर्चुनिटी है, जब आप डेटा अपलोड करो, डेटा को एक बार वैलिडेट करके, एक बार काट छाट करके, जो आपका एक्चुअल डेटा, जो आपका प्रॉपर डेटा, वो सब गंदगी हटा के आप डेटा को अपलोड कीजिए और डेटा को वैलिडेट कीजिए जी हाँ ये डेटा मेरा यही डेटा है, this is my genuine data, यही डेटा हमको आगे लेके जाना है।
तो आपका data validation is very important. तो डेटा अपलोड हो गया, डेटा को आपने वैलिडेट कर लिया, अभी आपका जो है कट ओवर एक्टिविटीज। तो अभी जो कट ओवर एक्टिविटीज का प्लानिंग आपने प्रोडक्शन का शुरुआत में किया था, अभी वो कट ओवर एक्टिविटीज आपका हो गया। अब दो तीन दिन चार दिन जो भी है आप प्रोडक्शन बंद करके प्रोडक्शन अब ऑफलाइन में चालू करने दो। अब बिल नहीं होगा प्रोडक्शन, वो आप सिस्टम में दिखा नहीं पाओगे। मशीन में अगर प्रोडक्शन चल रहा है कोई इशू नहीं है, वो बाद में आप एंट्री कर सकते हो। तो कट ओवर प्लानिंग कर लिया, कट ओवर एक्टिविटी शुरू हो गया। कट ओवर एक्टिविटीज के ऊपर भी मेरा वीडियो है, मेरा चैनल पे जाइए देखिए, कट ओवर एक्टिविटीज के ऊपर बहुत सारे बड़ा बड़ा अच्छा वीडियो है जिसमें आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। मेरा मेन जो टारगेट है, मोटिव है, जो आपका कंसेप्ट क्लियर करना। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, टी कोड तो आप एक बार रटोगे, सिस्टम में मारोगे, आपका हो जाएगा। आज का डेट में प्रॉब्लम है लोगों का कंसेप्ट क्लियर नहीं है। टी कोड जान गया, बहुत सारे टी कोड मार दिया, प्रोसेस जस्ट आंख बंद करके फॉलो करके चला गया, किंतु वो टी कोड क्यों मार रहा है, क्या प्रोसेस कर रहा है, इन डेप्थ मेरा टारगेट है आपको इन डेप्थ नॉलेज दे रहे हैं, इन डेप्थ इंफॉर्मेशन देना कि कौन सा स्टेप में क्या काम होता है, आप ये टी कोड क्यों मारते हो। तो आपका कटओवर एक्टिविटीज हो गया। कटओवर एक्टिविटीज का बाद क्या होता है, आपका गो लाइव हो जाता है। जैसे ही कटओवर एक्टिविटीज हो गया, आप पहले आपका आपका टी आर का थ्रू आपका एंटायर कॉन्फ़िगरेशन आ गया, उसके बाद आपने आपका मास्टर डेटा अपलोड कर दिया, डेटा को वैलिडेट कर दिया, अभी आप एंट्री मार सकते हो आपका नया सिस्टम में। आपका नया सिस्टम में आप इनवॉइस बनाओ, आप परचेज ऑर्डर बनाओ, परचेज रिक्विजिशन बनाओ, आप कुछ भी बनाओ, आपका सिस्टम गो लाइव हो गया। अभी नया सिस्टम में आप एंट्री मारना चालू कर दिया, गो लाइव हो गया आपका। SAP प्री सेल डेमो से शुरू किया था, अभी आपका SAP गो लाइव हो गया। इसके बाद आपको हाइपर केयर आता है, मतलब इसमें आपको ट्रेनिंग फ्रेनिंग होगा, बहुत सारे वो आपको ट्रेनिंग देगा, आपका साथ रहेगा कंसल्टेंट, दो तीन महीना रहता है। जब देखेगा आपने एकदम पूरा सिस्टम, जैसे पहले पहले बहुत सारे डस्ट आ जाता है, डस्ट मतलब बहुत सारे इश्यूज आता है, तो उस टाइम पे कंसल्टेंट आपका साथ हैंड होल्डिंग करके काम करेगा। दो तीन महीना के बाद आपको उतना जरूरत नहीं पड़ेगा, day in day out activity आप खुद ही रन कर सकते हो। गो लाइव का बाद थोड़ा मतलब वो हिचकिचा टाइप का आता है, क्योंकि क्या करे ना करे, उस टाइम पे थोड़ा ट्रेनिंग लगता है, थोड़ा कंसल्टेंट का हेल्प लगता है, तो उसको बोलता है हाइपर केयर। वो हाइपर केयर हो जाता है एक दो महीना, उसके बाद कंसल्टेंट का ऐसे डे इन डे आउट में कोई काम नहीं रहता, क्योंकि कंपनी क्लाइंट का जो इंसान है, क्लाइंट का जो मतलब एम्प्लॉय है, जो वो डिपार्टमेंट वाइज, जैसे प्रोडक्शन का एम्प्लॉय है, क्वालिटी का एम्प्लॉय है, मटेरियल मैनेजमेंट का एम्प्लॉय है, सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन का एम्प्लॉय है, फाइनेंस का एम्प्लॉय है, कॉस्टिंग का, ये लोग ट्रेनिंग लेके सीख जाता है। यही लोग आगे जाके पूरा प्रोसेस को रन कराता है। तो ये हाइपर केयर हो जाने का बाद कंसल्टेंट इंप्लीमेंटेशन टीम का और कोई काम नहीं रहता। एट the end उसका बाद जो होता है ए एम एस सपोर्ट, उसका बाद आप एनुअल मेंटेनेंस सपोर्ट आप कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, किसी का साथ भी कर सकते हो, आपके इम्प्लीमेंटेशन वेंडर का साथ भी कर सकते हो, बाहर से किसी का साथ भी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी S A P सर्विस प्रोवाइडर का साथ भी कर सकते हो। वो आपका एनुअल कभी कोई चेंजेस हुआ, कभी कोई चीज़ में प्रॉब्लम आया तो आपको एनुअल सर्विस का चार्ज लेके वो आपको सपोर्ट देता। ये इम्प्लीमेंटेशन का पार्ट नहीं है, क्योंकि ये मैंने आपको क्यों दिखाया, क्योंकि हाइपर केयर का बाद, गो लाइव का बाद एक दो महीना हाइपर केयर होता है, ट्रेनिंग वगैरह चलता है, हेल्प लगता है, उसके बाद स्ट्रीमलाइन हो जाता है, कंसल्टेंट लोग चला जाता है, इम्प्लीमेंटेशन का काम खत्म हो जाता है, उसके बाद आपका ए एम एस सपोर्ट के लिए आप दे दीजिए। जी इम्प्लीमेंटेशन टीम उसको दे सकते हो, बाहर से भी दे सकते हो, आप खुद आपका ऑर्गेनाइजेशन में टीम बिल्ड कर सकते हो, टीम बिल्ड कर लीजिए आपका, तो लॉन्ग रन के लिए वो आपको हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स ये है पूरा process end to end, pre sale से लेके ए एम एस सपोर्ट तक मैंने आपको बताया। हर जो स्टेप है उसको मैंने आइडेंटिफाई कराया, डेवलपमेंट का काम कितना तक है, क्वालिटी का काम कितना तक है, कहाँ से प्रोडक्शन का काम चालू होता है। तो ये था पूरा ओवरव्यू SAP implementation का स्टेप बाय स्टेप ओवरव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please please like and share कीजिए। मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, एक सब्सक्राइब तो मेरे लिए बनता है, और बेल बटन को क्लिक कर दीजिए, सो आगे जाके आपको नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन आए। Thank you, have a good day.